One lakh seventy three thousand rupees की एक शोरूम प्राइस में आप karizma xmr ला सकते हैं और bajaj की pulsar rs 200 ला सकते हैं। लेकिन लानी कौन सी चाहिए, जानेंगे इसी वीडियो में। Welcome back everyone, आप देख रहे हैं SR motoworld और फिर मैं आया हूं एक नई वीडियो के साथ। और आज की इस वीडियो में हम न्यूली लॉन्च्ड hero मोटोकॉर्प की karizma xmr को कंपेयर करने वाले हैं bajaj की pulsar rs 200 के साथ। अब आप ये सोचेंगे bike यहां पर क्यों नहीं है, bike इसलिए नहीं है because मैं दोनों bike के साथ अच्छे से टाइम स्पेंड कर चुका हूं, दोनों की वीडियो SR motoworld पर डाल चुका हूं। rs 200 की भी वीडियो आपको मिल जाएगी, वहां पर आप उसका डिटेल ride रिव्यू और वॉक अराउंड देख सकते हैं। और karizma की जो वीडियो है हमने दो, दो पार्ट्स में डाली है। फर्स्ट is walk around, जिसमें हमने उसका बिल्ड quality, फीचर्स, स्पेसिफिकेशंस ये सारी चीजें कवर करी हैं। And second is the ride, जिसमें हमने गाड़ी चलने में कैसी है वो सारी चीजें बताई हैं। सबसे पहले डिजाइन से शुरुआत करते हैं। तो अगर आप rs 200 को देखेंगे तो rs 200 के जो लुक्स हैं वो मुझे पर्सनली ये थोड़े से आउटडेटेड लगने लगे हैं, because काफी टाइम से इंडियन टू व्हीलर मार्केट में हैं वो, और इतना टाइम हो चुका है कोई ज्यादा उसमें अपडेट्स नहीं हुए। और बीच में तो कंपनी ने व्हाइट एलॉय व्हील्स उसमें दे दिए थे जो कि बहुत अजीब से लग रहे थे देखने में, तो उसके बाद कंपनी ने उसको वापस से सही करे। तो rs 200 के जो लुक्स हैं वो थोड़े से आउटडेटेड लगते हैं, थोड़े से ओवरडन से भी महसूस होंगे। आपको लगेगा कि यार इतने सारे पैनल्स, इतने सारे कट्स एंड क्रीसेस, थोड़ा सा बहुत ज़्यादा बिजी डिजाइन कर दिया और बहुत ज़्यादा ओवर सा डिजाइन कर दिया है। karizma का अगर डिजाइन देखेंगे तो मार्केट में नया है और karizma पे जो येलो कलर है वो देखने में काफी अच्छा लग रहा है। इनफैक्ट इसका जो रेड कलर है वो भी काफी अच्छा लग रहा है देखने में। साइड प्रोफाइल से karizma किल कर रही है मार्केट में, देखने में काफी अच्छी है। फ्रंट प्रोफाइल से हाँ हो सकता है थोड़ी सी अच्छी ना लगे, because front profile में जो हेडलैम्प है वो hero जूम की आपको याद दिलाएगा इनकी स्कूटर की। बाकी थोड़ा सा आपको फ्रंट प्रोफाइल से लग सकता है कि हाँ इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन साइड प्रोफाइल से देखने में karizma जो है वो काफी खूबसूरत आपको लगेगी। दोनों मोटरसाइकिल्स में जो हार्डवेयर है वो आपको सिमिलर ही मिलेगा। एल्यूमिनियम स्विंग आर्म आपको दोनों में नहीं मिलता है, अपसाइड डाउन सस्पेंशन आपको दोनों में नहीं मिलते हैं। अगर हम बिल्ड quality और फिट एंड फिनिश की बात करें सबसे पहले, तो बिल्ड quality आपको दोनों में मुझे तो ऐसा लगता है सिमिलर ही मिली है, कुछ ऐसा खास डिफरेंस नहीं है बिल्ड quality में। जो प्लास्टिक quality है वो भी rs 200 की उतनी वैसी ही है जैसी karizma की है, तो दोनों में आपको बिल्ड quality जो है वो डिसेंट मिल जाती है। बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं कहूँगा और बहुत ज़्यादा बुरी भी नहीं कहूँगा। टायर्स की अगर बात करें तो टायर्स karizma के स्पोर्टी लुक में बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं, क्योंकि karizma में आपको 140 सेक्शन का रेयर टायर मिल जाता है, 100 सेक्शन का फ्रंट टायर मिल जाता है। वहीं rs 200 में जो रेयर टायर है 130 सेक्शन का कंपनी ने दिया है, जो rs 200 के बल्कि लुक्स के साथ उतना प्रपोर्शन में नहीं जाता। तो स्पोर्टी लुक्स तो आपको karizma में ज्यादा मिलते हैं। karizma में आपको एक सबसे अच्छा फीचर मिल जाता है, वो है वाइजर एडजस्टेबिलिटी का, कि आप उसका जो वाइजर है फ्रंट वाइजर उसको एडजस्ट कर सकते हैं। ये चीज उसमें काफी अच्छी मिलती है। थर्टी एम एम का उसमें ट्रैवल मिल जाता है। rs 200 में आपको इस टाइप की कोई भी चीज नहीं मिलती है। अब हम बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज की, और वो है bike में इंजन कौन सा बेहतर है। इंजन की अगर बात करें तो आपको karizma में जो इंजन दिया है कंपनी ने, वो hero मोटोकॉर्प ने नया इंजन डिजाइन करा है, नया इंजन डेवलप करा है, और इसमें आपको लिक्विड कूलिंग और 6 स्पीड गियरबॉक्स मिल जाता है, जो कि काफी अच्छी चीज है। लेकिन ये नया इंजन है। rs 200 का जो इंजन है वो थोड़ा सा ट्रस्टवर्दी है मार्केट में, ट्रस्ट उस पर काफी टाइम से बना हुआ है, ये चीज काफी अच्छी है। rs 200 का जो इंजन है वो आपको ट्रिपल स्पार्क टेक्नोलॉजी के साथ मिल जाता है।
और जो karizma का इंजन है उसमें आपको liquid cooling, slipper and assist clutch ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। rs 200 में आपको स्लिपर क्लच नहीं मिलता है। rs 200 का जो इंजन है वो 199.5 सीसी का है, 24.5 पीएस की मैक्स पावर देता है और 18.7 न्यूटन मीटर्स का मैक्स टॉर्क। karizma का जो इंजन है वो 210 सीसी का आपको मिलता है, 25.5 पीएस यानी कि एक पीएस ज्यादा आपको पावर मिलती है karizma में और 20 न्यूटन मीटर्स के आसपास का टॉर्क यानी कि आपको 2 न्यूटन मीटर के आसपास का टॉर्क भी karizma में ज्यादा मिलता है। लिक्विड कूलिंग सिस्टम आपको दोनों मोटरसाइकिल्स में मिल जाता है, 6 स्पीड गियरबॉक्स आपको दोनों में मिल जाता है, स्लिपर एंड असिस्ट क्लच जो है वो आपको सिर्फ karizma में मिलता है, rs 200 में आपको नहीं मिलता। स्लिपर एंड असिस्ट क्लच का आपको एडवांटेज ये मिलता है कि कॉर्नरिंग के टाइम पे जब आप एग्रेसिव डाउन शिफ्ट करते हैं तो motorcycle का जो व्हील है वो स्पिन होकर स्किड नहीं होगा रोड पे, इंजन ब्रेकिंग की वजह से क्लच जो है वो उस पर्टिकुलर टाइम पर स्लिप हो जाता है। तो ये चीज आपको काफी अच्छी मिलती है। सेफ्टी फीचर भी है। जब दोनों बाइक्स को आप चलाएंगे तो आपको ये चीज महसूस होगी rs 200 जो है वो थोड़ी सी ज्यादा आपको पंची महसूस होगी, ज्यादा पेपी महसूस होगी। rs 200 में आपको लोअर एंड परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं मिलता, लेकिन mid range five six thousand RPM के बाद से ये पुल होना शुरू होती है और टॉप एंड तक बहुत जबरदस्त परफॉर्मेंस निकाल कर देती है। karizma में जो है पावर डिलीवरी बहुत ज्यादा लीनियर कंपनी ने कर दी है, तो आपको एज सच वो जो पावर सर्ज एकदम से एक्सेलरेट करती है motorcycle एक सर्टेन आरपीएम पर, जैसे कि कुछ मोटरसाइकिल्स होती हैं 7000 आरपीएम के बाद एकदम पावर किक इन होती है, उस टाइप की चीज आपको karizma में महसूस नहीं होगी। karizma में उस टाइप की चीज महसूस होगी बट वो आपको सिर्फ 7000 आरपीएम 8000 आरपीएम के बाद बहुत ही माइनर सी महसूस होगी। rs 200 में ये चीज बहुत सिग्निफिकेंट महसूस होती है कि 7000 आरपीएम से नीचे नीचे उसका इंजन जो है वो थोड़ा सा आपको लेजी महसूस होगा, थोड़ा सा कम्यूटरिश महसूस होगा कि हाँ आराम से चलने वाला है। लेकिन जैसे ही आप उसमें फुल थ्रॉटल पे जाएंगे और 7000 आरपीएम इंजन क्रॉस करेगा, वहां पर आपको जो परफॉर्मेंस डिलीवरी है वो बहुत जबरदस्त देखने को मिल जाएगी। लेकिन karizma में जो है ये चीज थोड़ी सी लोअर आरपीएम्स पर और ज्यादा लेजी हो जाती है karizma. तो karizma 1000 से लेकर तीन चार हजार आरपीएम तक ठीक ठीक आपको महसूस होगी कि परफॉर्मेंस अच्छा है, पंची है, लेकिन उसके बाद एक फ्लैट स्पॉट आता है 3000 से लेकर 5000 आरपीएम के बीच में, उसमें आपको लगेगा कि इंजन जो है वो थ्रॉटल रिस्पॉन्स उतना एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। ठीक है, आरपीएम्स बढ़ रहे हैं लेकिन उतनी स्पीड और एक्सेलरेशन नहीं बढ़ रहा है गाड़ी का। लेकिन सेवन एट थाउजेंड आरपीएम जैसे ही आप क्रॉस करेंगे karizma में तो उसमें भी आपको जो है पावर किक इन होती हुई नजर आएगी, लेकिन उतना सिग्निफिकेंट आपको जो थ्रस्ट महसूस होना चाहिए 200 सीसी के हिसाब से, वो थ्रस्ट आपको karizma में नहीं मिलेगा। एक्सेलरेशन की अगर बात करें तो दोनों मोटरसाइकिल्स में आपको सिमिलर एक्सेलरेशन मिलता है, rs 200 और karizma दोनों में आपको सिमिलर एक्सेलरेशन मिलेगा। कोई ऐसा नहीं बोल सकता कि मैं karizma ज्यादा फास्ट है या rs 200 ज्यादा फास्ट है, ऐसा कुछ नहीं है। rs 200 हाँ आपको हायर आरपीएम्स पर थोड़ा सा अच्छा परफॉर्मेंस डिलीवर करके देगी। karizma का जो इंजन है उसमें एक चीज मुझे अच्छी लगी कि हायर आरपीएम्स पर ये काफी वाइब्रेशन फ्री चलता है, इसमें उतना वाइब्रेशन नहीं है। हाँ लोअर आरपीएम्स पर आपको ऐसा लगेगा कि इंजन रिफाइनमेंट की कमी महसूस हो रही है karizma में, क्योंकि उसमें कंप्रेशन रेशो हाई है, तो लोअर आरपीएम से इंजन को उतना ज्यादा पसंद नहीं है, उतना खुश नहीं रहता इंजन लोअर आरपीएम्स पर। अगर आप हाई आरपीएम 7000 8000 आरपीएम पर लेकर जाते हैं इंजन को तो उसमें आपको जो है उतने वाइब्रेशंस महसूस नहीं होंगे और आप हाई स्पीड पर इसको आराम से क्रूज कर सकते हैं, यानी कि 100 110 की स्पीड पर अगर आप हाईवे पर karizma को चला रहे हैं तो आप पूरे दिन चला सकते हैं, आपको कोई ऐसा नहीं लगेगा कि इंजन पर स्ट्रेस आ रहा है या बहुत ज्यादा वाइब्रेट कर रहा है, ऐसी कोई प्रॉब्लम इंजन में नहीं आने वाली। rs 200 में आपको थोड़े से वाइब्रेशंस महसूस होंगे हायर आरपीएम्स पर। rs 200 lower RPMs पर तो अच्छी चलती है, लेकिन जैसे आप हाई आरपीएम्स पर लेकर जाएंगे तो इंजन से थोड़ा सा आपको जो है एक रफ फीलिंग आने लगेगी, ऐसा लगेगा कि इंजन थोड़ा सा वाइब्रेट कर रहा है, ये चीज़ आपको rs 200 में महसूस होगी। राइडिंग पॉस्चर की अगर बात करें तो राइडिंग पॉस्चर जो है वो दोनों motorcycle में आपको सिमिलर ही मिलता है। rs 200 का जो राइडिंग पॉस्चर है वो थोड़ा सा ज़्यादा अपराइट आपको मिलता है, उतना स्पोर्टी नहीं है, लेकिन karizma का जो राइडिंग पॉस्चर है वो एक स्पोर्ट्स टूरर वाला दिया हुआ है, तो थोड़ा सा आप karizma में झुक भी सकते हैं नीचे अगर आपको स्पोर्ट्स वाला फील चाहिए तो। तो कंफर्ट के मामले में तो karizma मुझे अच्छी लगी because karizma की सीट काफी अच्छी है। सीट कुशन अगर आप देखेंगे तो karizma में आपको काफी अच्छा मिलता है। पिलियन सीट भी karizma की काफी स्पेशियस और बड़ी है और कंफर्टेबल भी है। rs 200 की जो सीट है वो थोड़ी सी मुझे हार्डर साइड पर महसूस हुई और rs 200 में कंफर्ट आपको थोड़ा सा कम मिलेगा karizma के कंपेरिजन में, because rs 200 का जो सस्पेंशन सेटअप है वो थोड़ा सा स्टिफर साइड पर है अच्छी हैंडलिंग देने के लिए, और rs 200 में आपको पेरीमीटर फ्रेम मिल जाता है, हैंडलिंग आपको rs 200 में बेटर मिलेगी, स्पेशली ट्रैफिक के अंदर। ट्रैफिक के अंदर अगर आपको फ्लिक करना है तो rs 200 चलाने में ज्यादा मजा आएगा। हाई स्पीड स्टेबिलिटी भी rs 200 में ज्यादा अच्छी मिले आपको मिलेगी। कंफर्ट के मामले में तो यहाँ पर karizma बेटर ऑप्शन है because suspension tuning जो है वो मुझे इसकी काफी पसंद आई। सस्पेंशन ट्यूनिंग इंडियन रोड्स को नजर में रखते हुए बनाई है कंपनी ने, तो वो काफी अच्छी चीज है। दोनों में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं, आपको अपसाइड डाउन सस्पेंशन दोनों motorcycles में नहीं मिलते हैं। rs 200 में कंपनी ने हैंडलिंग पर थोड़ा सा फोकस ज्यादा करके रखा है, इस वजह से उसका सस्पेंशन सेटअप स्टिफ आपको मिलता है। rs 200 में आपको जो वेट है वो थोड़ा सा ज्यादा मिलता है 166 केजी के अराउंड, और karizma का जो वेट है वो 163 केजी का मिलता है। तो rs 200 जो है वो थोड़ी सी आपको हैवी महसूस होगी। हाई स्पीड स्टेबिलिटी की बात करें तो दोनों motorcycles की हाई स्पीड स्टेबिलिटी बहुत जोरदार है, मतलब स्ट्रेट लाइन स्टेबिलिटी बहुत अच्छी है, कोई वॉबल नहीं करती, कुछ नहीं करती। rs 200 जो है वो थोड़ा सा फ्लिक करने में आपके लिए ईजी रहती है because एक तो टायर्स इसमें उतने वाइड नहीं है, दूसरी चीज व्हील बेस शॉर्ट है, तो फ्लिक करना और लेन चेंज करना rs 200 में आपका थोड़ा सा मतलब उतना एफर्ट नहीं लगेगा जितना कि karizma में आपके लिए लगेगा। लेकिन karizma और rs 200 की दोनों की हैंडलिंग जो है वो कुछ जमीन आसमान का फर्क नहीं है, 19-20 डिफरेंस है और स्ट्रेट लाइन स्टेबिलिटी दोनों की बहुत ही अच्छी आपको मिलेगी। अगर आप mileage की बात करें दोनों motorcycles की, तो mileage जो है वो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं 30 से 35 के एमपीएल तक का दोनों ही motorcycles में, कुछ ज्यादा mileage का डिफरेंस नहीं आने वाला है। बाकी mileage टेस्ट करेंगे तो एग्जैक्ट mileage आपको मिल जाएगा, लेकिन अभी एस्टिमेट आप यही मान सकते हैं। ग्राउंड क्लियरेंस की अगर बात करें तो karizma में आपको थोड़ा सा बेटर ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, 3 एमएम ज्यादा है, 160 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है और rs 200 में 157 mm का आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। ब्रेकिंग की अगर बात करें तो दोनों motorcycles में आपको डुअल चैनल एबीएस मिल जाता है। ये चीज काफी अच्छी है कि कंपनी ने सेफ्टी पर दोनों motorcycles में फोकस करके रखा है। दोनों motorcycles के जो ब्रेक हैं वो काफी अच्छे हैं, काफी अच्छे ब्रेकिंग परफॉर्मेंस आपको मिलता है। rs 200 में आपको थोड़ी सी इनिशियल बाइट ज्यादा मिलेगी karizma के कंपैरिजन में, लेकिन प्रोग्रेशन दोनों के ब्रेक्स का काफी अच्छा है, काफी अच्छे से रिस्पॉन्ड करते हैं और दोनों के ब्रेक्स जो हैं वो आराम से केपेबल हैं इतने परफॉर्मेंस को हैंडल करने के लिए। तो ब्रेकिंग में कोई कमी गाड़ी में नहीं है। एक चीज मुझे महसूस हुई कि karizma जो है वो थोड़ा सा रैटल करती है। karizma का जो प्लास्टिक पार्ट्स और फेयरिंग है ना, जो बॉडी है वो आरपीएम्स, लोअर आरपीएम्स पर रैटल करती है, यानी कि आप जैसे ही सेकंड गियर पर हैं, आपने फुल थ्रॉटल दिया, उसके बाद इंजन ब्रेकिंग में जैसे ही motorcycle धीरे से आरपीएम कम होगा तो एक बीच में सर्टेन आरपीएम पर रैटलिंग आएगी पैनल्स। वो चीज जो है वो rs 200 में उतनी नोटिसेबल नहीं है, तो पैनल्स की quality जो है वो karizma में थोड़ी सी और बेटर हो सकती थी। फीचर्स की अगर बात कर लें, दोनों के फीचर्स कंपेयर करें तो फीचर्स आपको जो है इलेक्ट्रॉनिक्स और फीचर्स आपको karizma में ज्यादा मिलते हैं। karizma में आपको कनेक्टिविटी फीचर्स मिल जाते हैं, टर्न बाय टर्न नेविगेशन मिल जाता है, कॉल एंड एसएमएस अलर्ट मिल जाता है, ये सारी चीजें मिल जाती हैं और साथ ही इंजन टेम्परेचर भी आपको मिल जाता है, इंजन कूलेंट टेम्परेचर भी मीटर में दिखाता है, तो वो चीज़ काफी अच्छी है। और अगर आप rs 200 में देखें तो rs 200 में आपको बेसिक फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि स्पीडोमीटर, ओडोमीटर, फ्यूल गेज आपको मिल जाता है। तो फीचर्स के मामले में karizma यहाँ पर एक बेटर ऑप्शन है। गाड़ी की सारी इन्फॉर्मेशन से karizma आपको अप टू डेट रखेगी। और karizma में जो आपको मीटर है वो भी ऑल डिजिटल मिलता है। rs 200 में जो है वो आपको पार्ट डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलता है। लेकिन पर्सनली मैं बताऊं तो पार्ट डिजिटल में जो वो टैकोमीटर नीडल है वो काफी अच्छी लगती है, एंगेजिंग लगती है ride करने में। दोनों मोटरसाइकिल्स में आपको क्लिप ऑन्स मिल जाते हैं, लेकिन क्लिप ऑन्स की जो quality है ना वो karizma में ज्यादा अच्छी मिलती है। karizma में कुछ कुछ चीज़ों की quality आपको कम महसूस होगी, लेकिन क्लिप ऑन्स की जो quality है, जो हैंडल बार और मीटर के आसपास की जितनी भी quality है गाड़ी में, वो काफ़ी अच्छी मिलती है। एक चीज़ मुझे लगी कि karizma में आपको स्पोर्ट्स टूरर तो कंपनी ने बना दी, लेकिन उसमें टैंक कैपेसिटी कम है, 11 लीटर की आपको टैंक कैपेसिटी मिलती है, तो आपको फ्रीक्वेंटली फ्यूल स्टेशन पर रुक के जो है पेट्रोल भरवाना पड़ेगा। लेकिन rs 200 में आपको 13 लीटर की कैपेसिटी मिल जाती है, तो rs 200 जो है वो थोड़ा सा एक बेटर ऑप्शन होता है। अब सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर यह उठता है कि आपको खरीदना कौन सी motorcycle चाहिए। One lakh seventy three thousand rupees की एक्स शोरूम प्राइस में दोनों मोटरसाइकिल्स आपके पास अवेलेबल हैं। अगर वैल्यू फॉर मनी प्रोपोजिशन के बारे में बात करें तो यहाँ पर karizma एक क्लियर विनर निकल कर आता है, because karizma में आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा मिल रहा है, पावर फिगर स्पेक शीट पर ज़्यादा है, जो एक्सेलरेशन है वो गाड़ी का काफ़ी अच्छा आपको मिल जाता है, जो कंफर्ट है वो काफ़ी अच्छा मिल जाता है। इंजन और कंफर्ट ये मैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें रखता हूँ गाड़ी खरीदते टाइम, क्योंकि कंफर्ट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपके यहाँ के रोड्स खराब हैं या कुछ है तो कंफर्ट आपको अगर अच्छा नहीं मिलेगा तो आपको गाड़ी चलाने में मज़ा आएगा ही नहीं। तो karizma में आपको ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं और एक नया ब्रांड न्यू लुक मिल जाता है। फीचर्स आपको karizma में ज़्यादा अच्छे मिल जाते हैं। तो जिस प्राइस रेंज में rs 200 आ रही है, rs 200 में आपको फीचर्स नहीं मिलते, इंजन में पावर थोड़ी सी कम है, वन पी एच पी की कम है पावर, ये सारी चीज़ें जो हैं वो डिफरेंस पैदा कर देती हैं दोनों मोटरसाइकिल्स में, वो भी सेम प्राइस पॉइंट पर। तो सेम प्राइस पॉइंट में अगर वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट के बारे में बात करें तो karizma xmr यहाँ पर एक क्लियर विनर है। बाकी build quality, fit and finish इन दोनों में दोनों motorcycle सिमिलर हैं, कोई बहुत ज़्यादा ज़मीन आसमान का फर्क नहीं है। बाकी जितनी चीज़ें थी बताने लायक वो मैंने आपको सारी बता दी हैं। I hope so ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा, SR motoworld को सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा। So guys, thanks for watching, stay tuned till then, wait for my next upcoming interesting videos.